धन्यवाद नीरजा जी, आपने कहानी कला पर प्रकाश डाला। जैसे कि इनकी एक कविता है, बात ही बोलेगी, बात बोलेगी हम नहीं, और वही इनकी कहानी बोल रही है, बात बोलेगी हम नहीं, भेद खोलेगी बात ही। बात बोलेगी हम नहीं, भेद खोलेगी बात ही। सत्य का मुख झूठ की आँखें, सत्य का मुख झूठ की आँखें, क्या देखे सौंदर्य। अब मैं आमंत्रण देता हूँ प्रोफेसर हेमराज मीणा जी को कि वे अपने अध्यक्ष टिप्पणी से, अध्यक्ष नहीं, हेमराज मीणा जी।
जिन प्रपत्र वाचकों ने आलेख वाचन किया, मैं उन सबके प्रति धन्यवाद प्रेषित करता हूँ। सभागार में उपस्थित विद्वज्जन, 1976 में राजस्थान विश्वविद्यालय जयपुर से एमए संस्कृत करने के बाद इच्छा हुई कि दिल्ली विश्वविद्यालय जाकर एमए हिंदी किया जाए। इमरजेंसी का दौर था। दिल्ली विश्वविद्यालय गया, मेरे गुरुदेव बैठे हुए हैं <laughs> विमल जी। हंसराज कॉलेज में प्रवेश लिया और 78 में, 78 में एमए पूरा करने के बाद मैं प्रोफेसर जगदीश कुमार जी के संपर्क में आया और प्रोफेसर जगदीश कुमार जी के माध्यम से शमशेर जी के संपर्क में आया। मैं 3 वर्ष तक बहुत निकटता के साथ रहा हूँ शमशेर जी और त्रिलोचन जी के साथ, और थोड़ा बहुत नागार्जुन और विष्णुचंद शर्मा जी के साथ भी। मैं जिन दिनों दिल्ली विश्वविद्यालय में अध्ययनरत था, सुप्रसिद्ध वैज्ञानिक प्रोफेसर रमेश चंद्र मेहरोत्रा उस समय दिल्ली विश्वविद्यालय के कुलपति थे। उनकी धर्मपत्नी मेरी अध्यापिका थी, इसलिए लगभग 2 माह कुलपति आवास में ही रहने का मौका मिला प्रारंभ में।
शमशेर जी मॉडल टाउन में रहते थे, एक छोटे से मकान में, और अपनी पालिता पुत्री या मित्र की बेटी के पास रहते थे। उनके पतिदेव अजय सिंह पत्रकार थे, वो एक समाचार पत्र में काम करते थे। उनकी बेटी का नाम था शोभा, और शोभा के एक लड़का और एक लड़की थी। शमशेर जी उनको बराबर पढ़ाया करते थे। मेरे गुरुदेव प्रोफेसर जगदीश कुमार जी ने कहा कि आपको शमशेर जी पर काम करना है, तो जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय में प्रोफेसर केदारनाथ सिंह जी के निर्देशन में एक उस समय मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट हुआ करते थे अपनी दिल्ली में, उनकी पत्नी थी आशा मेहता। आशा मेहता जी ने जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय से शमशेर जी पर काम किया। शमशेर जी उनके निमंत्रण पर कभी-कभी उनके यहाँ भी जाया करते थे, और मैंने प्रोफेसर जगदीश कुमार के निर्देशन में Shamsher Bahadur Singh का काव्य विषय पर एमफिल का शोध प्रबंध प्रस्तुत किया। इस दौरान बहुत निकट से, क्योंकि शमशेर जी पर कोई आलोचनात्मक पुस्तक नहीं थी, सिर्फ एक पुस्तक आई थी नरेंद्र वशिष्ठ की शमशेर की कविता। कोई आलोचनात्मक पुस्तक नहीं थी, कोई कोई आलेख भी शमशेर जी पर उस समय नहीं था। मुक्तिबोध ने जो शमशेर के बारे में लिखा है वो आलेख भी उस समय तक मुझे नहीं मिला था। मैं बराबर मॉडल टाउन जाया करता था और शमशेर जी साधारण चाय कम पीते थे, वो हल्दी की चाय पीना पसंद करते थे। और जब मैं वहाँ जाता था तो मैं स्वयं ही चाय बनाता था, उनको कष्ट नहीं करता था, देता था, और कोई अतिथि आता तो उसकी भी सेवा करता था। मैं जितनी सेवा एक विद्यार्थी होने के नाते कर सकता था, मैंने शमशेर जी की सेवाएं की है। और एक बार तो मैं पीजी मेंस हॉस्टल में जो दिल्ली यूनिवर्सिटी गेट के पास है, शमशेर जी को ले आया। पाँच दिन वहीं रखा, वो पलंग पर सोते थे, मैं वहाँ नीचे फर्श पर सो जाता था। और उस समय मैस बहुत अच्छा चलता था, उनके लिए खाना लाता और वो आराम से खा लेते, स्नान करते और रेस्ट करते, आराम करते और अध्ययन करते। दिल्ली यूनिवर्सिटी के पार्क में भी उनको घुमा लाता था। और मॉडल टाउन में जहाँ वे रहते थे वहाँ एक पास में पार्क था, छोटा था, और वे वहाँ योगिक व्यायाम आदि किया करते थे। शमशेर जी के बारे में एक महत्वपूर्ण बात ये बताना चाहूँगा कि उनको विभिन्न रंगों की कलम बहुत प्रिय थी। इसलिए उस समय क्योंकि थोड़ी आर्थिक तंगी भी थी तो पचास पैसे में या एक रुपये में ये जो स्केच पेन मिलता है, ये तरह तरह के वो स्केच पेन रखना अपने पास पसंद करते थे। और कुछ और अच्छी कलमें भी उनको बहुत प्रिय थी। अच्छे कागज़ पर अच्छी कलम से लिखना शमशेर को बहुत प्रिय था। और जो भी पत्रिका, जो भी पुस्तक उनके पास आती थी उस पर लिखते थे Shamsher Bahadur Singh की प्रति बड़े सुंदर ढंग से।
और कभी-कभी उस पत्रिका में एक छोटा सा चित्र भी बना दिया करते थे। मैंने स्वयं अपनी आंखों से देखा है कि शमशेर जी बहुत सारी जो कविताएं लिखते थे, उस कविता के साथ कोई चित्र भी वे बनाया करते थे। शमशेर जी अंतर्मुखी व्यक्तित्व के व्यक्ति थे, कम बोलते थे। उनसे किसी बात को उगलवाना बड़ा कठिन था। जब मैंने उनकी जीवनी को जानना चाहा तो बहुत सेवा करके बड़े प्यार से, प्रेम से, विनम्रता से सारी बातें उनसे पूछता था। वे अपने भाई तेज बहादुर सिंह को बहुत याद करते थे। माँ जब नौ दस साल के थे तो बिछुड़ गई। वो माँ का विछोह बार बार उनकी कविताओं में बोलता है। पत्नी भी बहुत दिन तक उनका साथ नहीं निभा पाई। उसका विछोह, वो वेदना भी उनकी कविताओं में बोलती है। कवि शमशेर को समझना बहुत टेढ़ी खीर है। उसका व्यक्तित्व स्वयं एक कविता है। मुझे लगता था कभी-कभी कि ये स्वयं कविता है, ये कविता का अवतार है। बहुत विनम्र, बहुत सहज थे शमशेर जी। मैंने उनकी गरीबी को बहुत निकटता से देखा है। एक बार स्वयं मैंने उनके फटे हुए कुर्ते को अपने हाथों से सिया है। बहुत सलीके से रखते थे अपने कपड़ों को। शोभा का व्यवहार भी कुछ अच्छा नहीं था। जब उनको कोई पुरस्कार मिलता था तब उन लोगों का व्यवहार बहुत बदल जाता था। मैं स्वयं उसको अनुभव करता था, एक गांव का एक किसान का बेटा होने के नाते। मुझे याद है कि 1977-78 में ही उनको साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला। वो सब पूरा परिवार गदगद था, सब साथ साथ गए थे हम एक गाड़ी में, लौटे सब बहुत प्रसन्न थे, बड़े उदार थे शमशेर जी। जो जितना शायद उस समय पुरस्कार की राशि पच्चीस ही हज़ार रुपया थी, वो उन्होंने दे दिया, थोड़ा सा अपने पास रखा। दूसरे दिन मैं और शमशेर जी कनाट प्लेस गए, वहाँ खादी भंडार है रीगल सिनेमा के पास में, और हमने दो अच्छे कुर्ते और पजामे पसंद किए, लाए। मोहन सिंह प्लेस हम बराबर जाते थे, हम और शमशेर जी बस से बैठ कर के, और मोहन सिंह प्लेस में विष्णु प्रभाकर और तमाम सारे साहित्यकारों के से मुलाकात होती थी। वहाँ कॉफ़ी हाउस था, अब वो कॉफ़ी हाउस अस्तित्व में नहीं है। कनाट प्लेस में ही एक और साउथ इंडियन होटल था और उनको वो एक सामर बड़ा बहुत प्रिय था शमशेर जी को। हमने कई बार उनके साथ सामर बड़ा खाया, डोसा उनको बहुत प्रिय था, कभी-कभी जाया करते थे। हर रविवार को तो अक्सर हम मोहन सिंह प्लेस जाते थे और कभी-कभी त्रिलोचन जी को, तब तब त्रिलोचन जी भी आ गए थे, त्रिलोचन जी को भी साथ में ले जाते। शमशेर जी ने बहुत समय तक दिल्ली विश्वविद्यालय में उर्दू हिंदी को उसका संपादन किया। उनकी राइटिंग चाहे उर्दू की, चाहे हिंदी की, चाहे अंग्रेजी की बेहद खूबसूरत थी और बहुत निष्ठा और गंभीरता से सारा कार्य शमशेर जी करते थे। मेरे समय में ही जब डॉक्टर निर्मला जैन विभागाध्यक्ष थी डॉक्टर नगेंद्र के बाद, तब एक बहुत बड़ा व्याख्यान और कविता पाठ शमशेर जी के सम्मान में आयोजित हुआ था दिल्ली विश्वविद्यालय में। और मुझे अच्छी तरह से याद है कि लोगों ने गैलरी में कम से कम पाँच छः सौ लोगों ने गैलरी में खड़े होकर के उनको सुना। पूरा हॉल खचाखच भरा हुआ था। वह एक अपने ढंग का एक विशिष्ट आयोजन था दिल्ली विश्वविद्यालय का। और दूसरा एक महत्वपूर्ण आयोजन था, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जब सूर पंचशती में आए थे तो उनका भी एक व्याख्यान दिल्ली विश्वविद्यालय में हुआ था। उसमें भी बहुत अपार लोग उनको सुनने के लिए आए थे। शमशेर जी अपने स्वास्थ्य का बहुत ख्याल रखते थे, बहुत साफ सफाई से भी रहते थे और उनकी मुख्य पोशाक जो थी कुर्ता और पाजामा वो पहनना पसंद करते थे। मैं जिन दिनों काम कर रहा था तो उन्हीं दिनों शमशेर जी फैज़ अहमद फैज़, जो राजकमल प्रकाशन से एक पुस्तक प्रकाशित हुई है, उसका संपादन कर रहे थे और मैं स्वयं <laughs> उसकी पांडुलिपि का भी आदान प्रदान करता था। और जब पुस्तक प्रकाशित हो गई तो उस समय शीला संधू जी राजकमल प्रकाशन की मालिक थी और वो प्रतियां प्रकाशित रूप में मैं ले गया था। एक प्रति मुझे भी शमशेर जी ने भेंट की थी। बातचीत के दौरान वे बराबर बच्चन जी का, नरेंद्र शर्मा का, श्रीकांत वर्मा का, अशोक वाजपेयी जी को बहुत याद करते थे बराबर, क्योंकि उस समय अशोक वाजपेयी जी काफ़ी अच्छी स्थिति में थे। लेकिन मैं कभी-कभी सोचता हूँ कि उनकी गरीबी और उनके अभाव पर किसी ने उस तरह से ध्यान नहीं दिया जैसे देना चाहिए था। एक इतना बड़ा कवि, एक इतना बड़ा रचनाकार अभाव में ही रहा। बाद में साहित्य अकादमी पुरस्कार के बाद उनको रूस जाने का मौका मिला। बाद में फिर वे प्रेमचंद चेयर के अध्यक्ष हुए और उज्जैन आ गए और तब हमारा और शमशेर जी का मेरा संपर्क टूट गया। वो केवल पत्रों के माध्यम से ही संपर्क था। और त्रिलोचन जी भी बाद में वहाँ से चले गए, वे कनखल हरिद्वार में रहने लगे और त्रिलोचन जी से भी संपर्क दूर हो गया। और बाबा नागार्जुन से तो दो तीन बार ही मुलाकात हुई थी।
एक बार समकालीन हिंदी कविता के प्रतिष्ठित हस्ताक्षर विजेंद्र जी दिल्ली आए। उन दिनों में पीजी मेंस हॉस्टल में रहता था। ये बात है 22 मार्च 1980 की, और मैं विजेंद्र जी को और डॉक्टर जीवन सिंह को, जो प्रसिद्ध आलोचक हैं, उनको साथ साथ ले गया और शमशेर जी के साथ लंबी बातचीत हुई। ये इस पत्रिका में वो सारी डायरी के रूप में प्रकाशित हुई है। विजेंद्र जी ने डायरी लिखी है। शमशेर से बातचीत के बाद मैं और हेमराज छात्रावास आए। मेरे छात्रावास में ही ठहरे थे। खाना खाया। हेमराज से शमशेर की बातों पर बातें होती रही। हेमराज और मैं दिल्ली स्टेशन आए, जनता पकड़ी, ठीक छः बजे भरतपुर आया। बहुत थक गया था, खूब सोया, थकान उतारी। इस बार दिल्ली की यात्रा बहुत सार्थक रही। ये सारा कवि की अंतर यात्रा में विजेंद्र जी ने लिखा है। अभी डायरी पर एक आलेख पढ़ा था आपने, आपने संघर्ष की बात कही। शमशेर जी ने बहुत संघर्ष किया है। वो शमशेर जैसा कवियों का कवि वह मौन कवि ही झेल सकता है। शमशेर जी जब बाहर जाते थे तो मैं ही मॉडल टाउन वाले मकान की रखवाली करता था। तो एक बार सात दिन तक वहीं रहा, और क्योंकि उस समय चोरी चपाटी भी होती रहती थी तो वहीं सो जाता और मकान की देखरेख करता। जब शमशेर जी एक बार बाहर गए थे, त्रिलोचन जी और शमशेर जी में बहुत बड़ा अंतर है। त्रिलोचन जी घुमक्कड़ वृत्ति के थे। माता जी मतलब त्रिलोचन जी की पत्नी जो खर्चा उनको देती थी कि ये आपके आने का, ये जाने का, ये आपके चना चबेना खाने का, ये चाय पीने का खर्चा दे देती थी रोज माता जी। मुझसे कहते हेमराज छोड़ यार, पैदल ही चलते, <laughs> ये माता जी ने जो पैसे दिए हैं ना, इसका कुछ खाएंगे अपन। तो कभी हम वहीं मॉडल टाउन में रहते थे, प्रफुल्ल चंद ओझा मुक्त, एक दो बार उनके घर गए। इस तरह से हम जब भी जाते मॉडल टाउन तो किसी न किसी एक रचनाकार साहित्यकार से ज़रूर मुलाकात करते थे। उन्हीं दिनों मॉडल टाउन में ही डॉक्टर विश्वनाथ त्रिपाठी जी भी रहते थे। मॉडल टाउन में ही प्रोफेसर भोलानाथ तिवारी जी मेरे गुरुदेव रहते थे। उधर ही प्रफुल्ल चंद ओझा मुक्त भी रहते थे। डॉक्टर इंद्रनाथ चौधरी जी भी वहीं आसपास रहते हैं और प्रोफेसर महेंद्र चतुर्वेदी जी, तमाम सारे रचनाकार साहित्यकार थे, उनके पास जाया करते थे। और मैंने स्वयं कई बार, लगभग आठ दस बार नागार्जुन और शमशेर की मुलाकात तो कम होती थी, लेकिन त्रिलोचन और शमशेर में बहुत प्रेम था। दोनों पास पास ही रहते थे, ज़्यादा दूरी भी नहीं थी और बहुत सारे मुद्दों पर, साहित्यिक मुद्दों पर, रचनाओं पर भी बराबर बातचीत करते थे। और शमशेर जी कभी जिस तरह से ये एक दूसरे की वो मुख्य रूप से केवल साहित्यिक विषयों पर ही बातचीत करना पसंद करते थे, व्यक्तिगत बातचीत वे ज़्यादा करना पसंद नहीं करते थे। बच्चन जी को बहुत याद करते थे। शमशेर जी केवल एमए प्रीवियस कर पाए दिल्ली जवाहरलाल वो सॉरी इलाहाबाद विश्वविद्यालय में हॉस्टल में रहते थे। और डॉक्टर अमरनाथ झा उस समय इलाहाबाद विश्वविद्यालय के कुलपति थे। फिराक गोरखपुर जी वहीं विभाग में पढ़ाते थे। परिस्थितियां थी, एमए पूरा नहीं कर पाए शमशेर जी और माया जैसी पत्रिका में काम करना पड़ा। ये सारी जो रचनाओं के आपने जिक्र किया है, ये सब सरस्वती प्रेस में काम करते हुए शमशेर जी ने अनुवाद के तौर पर कुछ मिल जाए अपना खर्चा पानी, इसके लिए सारा काम किया, लेकिन गंभीर कार्य किया। गजानन माधव मुक्तिबोध पर जो कुछ आज तक लिखा गया है वह सब एक तरफ और चांद का मुंह टेढ़ा की भूमिका एक तरफ। अपने आप में कवि आलोचक शमशेर की आलोचना की दृष्टि से वह सबसे बड़ी उपलब्धि है, बेजोड़। और ये कहते हुए मुझे कोई संकोच नहीं है कि हिंदी कविता के जो बड़े हस्ताक्षर है उसमें हमारे पास गजानन माधव मुक्तिबोध है, हमारे पास अज्ञेय है और हमारे पास शमशेर है। किसी ने वैसे ही नहीं कहा है, बाकी शमशेर कवियों का कवि था। एक बात की ओर मैं आप लोगों का ध्यान आकर्षित करना चाहूँगा, मुख्य रूप से मौलाना आज़ाद उर्दू नेशनल यूनिवर्सिटी का भी ध्यान आकर्षित करना चाहूँगा कि उस समय एक बहुत महत्वपूर्ण पत्रिका निकला करती थी जिसका नाम था दिनमान। संपादक थे अज्ञेय जी और उसमें रघुवीर सहाय, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, तमाम सारे महत्वपूर्ण हस्ताक्षर उस समय उस पत्रिका से जुड़े हुए थे, काम करते थे। वहीं दरियागंज से टाइम्स ऑफ India ग्रुप की पत्रिका थी, पुराने अंक आप देखिएगा। एक योजना चली कि हिंदी वालों को उर्दू सिखाई जाए और यह दायित्व शमशेर जी को दिया गया। कभी संभव हो सके तो मेरी गुजारिश है उर्दू विश्वविद्यालय से कि दिनमान के उन पुराने अंकों से किस तरह से, किस पद्धति से शमशेर बहादुर सिंह उर्दू सिखाना चाहते थे। जो लोग उर्दू नहीं जानते, हिंदी के लोग और अन्य भाषाओं के लोग, उसका एक संकलन संपादित होना चाहिए, प्रकाशित होना चाहिए। ये इस मौके पर, इस जन्मशती वर्ष पर शमशेर के लिए ये बहुत बड़ी श्रद्धांजलि होगी। भाई साहब को जरा ठीक देना, हम्म, रख दो यहीं। प्रोफेसर जगदीश कुमार ने जिन दिनों मैं शोध कार्य कर रहा था, एक बहुत महत्वपूर्ण आलोचना पुस्तक लिखी, शमशेर का काव्यालोक। वो शमशेर जी पर एक बहुत बड़ी उपलब्धि थी। मेरे गुरुदेव प्रोफेसर जगदीश कुमार जी भी जाट थे और शमशेर जी भी जाट थे। जातीयता के कारण भी कुछ संबंध था दोनों का। कभी-कभी शमशेर जी जाया करते थे प्रोफेसर जगदीश कुमार जी के घर पर, आवास पर। तब तो प्रोफेसर जगदीश कुमार जी सर वहीं बेंगलोर रोड पर ही रहते थे, हंसराज कॉलेज के पास में, और शमशेर जी वहीं मॉडल टाउन में ही रहे। और बहुत पहले वो रहे थे उधर शायद तिलक नगर या कौन सा है जहाँ नरेंद्र वशिष्ठ जी रहा करते थे। तो एक कविता है शमशेर जी की, उस पर बातचीत जब हुई तो उन्होंने कहा कि एक मकड़ी ने जाला बुना दीवार पर, एक इस तरह की कविता है। और उन्होंने कहा कि मेरी यह कविता उसी पर केंद्रित है, उसी मकड़ी किस तरह से जाला बुन रही है। और उन दिनों शमशेर जी की एक बहुत चर्चित कविता थी, इमरजेंसी के दौरान दिल्ली गेट पर पुलिस के लोगों ने जो गोलियां दागी थी, वो दिल्ली गेट पर उसके चिन्ह बने हुए थे, निशान बने हुए थे। आप शमशेर, उनकी शमशेर जी की कई रचनाओं में एक कविता केवल उसी पर केंद्रित है, दिल्ली गेट पर। उस समय बड़ी चर्चित कविता थी वो, इमरजेंसी, हाँ हाँ, तुर्कमान गेट, उसकी भी वो बराबर चर्चा करते थे। और उसमें कहीं कहीं शमशेर जी से जब बातचीत होती तो उनके दिल में एक दर्द था, एक वेदना थी, उसको लेकर के। इस तरह से 1978 से और लगभग मैं जब तक दिल्ली विश्वविद्यालय रहा और तब तक शमशेर जी वहाँ नहीं चले गए उज्जैन तक, तब तक उनके पास बराबर आना जाना था।
अध्ययनशील थे, सभी समकालीन पत्रिकाएं उनके पास आती थी। और एक बात इस नगर से जुड़ी हुई है, वे बराबर मुझे याद है कल्पना के सारे अंकों को बहुत संभाल के रखते थे, क्योंकि कल्पना के बहुत सारे अंकों में उनकी कविताएं प्रकाशित हुई है। और मैंने जब शोध कार्य किया तो 101 कविताएं फेर करके अच्छे रूप में मैंने अपने एमफिल के शोध प्रबंध में उसकी सूची भी दी है। विभिन्न पत्रिकाओं से ढूंढ ढूंढ कर ढूंढ ढूंढ कर उनको पूछता था बराबर त्रिलोचन उनसे, शमशेर जी से, सर बताइए किन किन पत्रिकाओं में किस किस सन में आपने कविताएं लिखी है जो इस संग्रह में दोनों में दो ही संग्रह तब तक आए थे। ये प्रेस में था, चुका भी नहीं मैं अभी। 101 कविताएं मैंने ढूंढ के उनको दी और तब उन्होंने उनमें से कुछ रचनाएं चयन करके और उदिता नाम का संकलन जो आया है वो आप सबके आशीर्वाद से उस समय वो संकलन आ पाया। मैं दिल्ली विश्वविद्यालय और अन्य कॉलेजों के विश्वविद्यालयों में जहाँ इस तरह की साहित्यिक पत्रिकाएं उपलब्ध थी उनको ढूंढ करके और उनसे, तब फोटो स्टेट की भी सुविधा नहीं थी, हाथ से ही लिखते थे। जीरोक्स मशीन तब तक उस रूप में नहीं आई थी, कुछ जीरोक्स भी कर लेते थे। इस तरह का सारा सिलसिला था और वे सारी रचनाएं मैंने उनको दी। शमशेर जी ने बहुत सारी पत्रिकाएं, बहुत सारी पुस्तकें मुझे जो भेंट स्वरूप दी, वो एक अमूल्य निधि के तौर पर मैंने उनको सबको सहेज के संभाल के रखा है। एक प्रश्न उन्होंने मेरे विषय में भी <laughs> लिखा था, वो भी मैंने संभाल के रखा है। इस तरह बहुत सारे प्रसंग हैं शमशेर जी के बारे में जो जुड़े हुए हैं। बहुत सारी चीज़ें मैंने उनसे पूछ पूछ के लिखी थी। मलिया जी बराबर आते थे और प्रेमलता वर्मा को भी मैंने देखा है। और बता देना कोई ऐसी बात नहीं, मैं तो छोटा ही था। प्रेमलता वर्मा जी से बहुत प्रेम था शमशेर जी को, बहुत चाहते थे उसे। इन दिनों प्रेमलता वर्मा बीमार है, उनके बारे में एक पत्रिका में प्रकाशित हुआ है, वो बहुत कैंसर से पीड़ित है, वे भी प्रसिद्ध कवयित्री हैं और बहुत सारे अपार प्रसंग उनके पास हैं शमशेर जी को लेकर। रंजना अरगड़े तब कहीं उसमें नहीं थी, ये बाद की बात है। जब उज्जैन शमशेर जी आ गए तब रंजना अरगड़े जी उन पर कुछ काम कर रही थी, तब उनका आना जाना था वहाँ से अहमदाबाद से उज्जैन, और तब फिर बाद में शमशेर जी सुरेंद्र नगर चले गए और फिर गुजरात के होके रह गए और वहीं उनका अंतिम देहावसान हो गया। मुझे पता नहीं कि उनके भाई तेज बहादुर सिंह इस समय मौजूद है कि नहीं। शोभा संभवतः लखनऊ में हैं, अजय भी वहीं हैं, उनके पास बहुत सारे प्रसंग हैं। अब मैं शमशेर जी के प्रति श्रद्धांजलि स्वरूप एक कविता मैंने लिखी है छोटी सी, वो मैं आपको पढ़ सुनाऊँ। मैं जो कहना चाहता हूँ वह सब कुछ इस कविता में आ गया है। कविता का शीर्षक है शमशेर के प्रति। जो मौन के साम्राज्य में रहता था, जो मौन के साम्राज्य में रहता था और जो अंतर्मुखी रेखाओं में विचरता था, अनेकों बार छेड़ने पर भी जो सिर्फ बुदबुदाता था, अनेकों बार छेड़ने पर भी जो सिर्फ बुदबुदाता था, उसके भीतर एक समंदर था जो शांत हिलोरों पर बसता था। माँ का विछोह उसे याद था, माँ का विछोह उसे याद आता था, तितलियों के उड़ जाने की तरह। एक कविता है जिसमें एक तितली आती है, पुष्प का स्पर्श करती है और उड़ जाती है। ये माँ की स्मृति है, ये स्वयं शमशेर जी ने मुझे बताया। माँ का विछोह उसे याद आता था तितलियों के उड़ जाने की तरह, रस के स्पर्श की तरह। पत्नी का वियोग भीतर ही भीतर कुछ चित्र उकेरता था अकेलेपन का। गरीबी को गले लगाने वाला, हल्दी की चाय में एक पीली शाम खोजने वाला, कमजोर होते कुर्ते को सलीके से पहनने वाला, कवियों का कवि जाट का बेटा था, जो कूची पकड़ते पकड़ते कमल कलम थाम बैठा, जो कहता था बात बोलेगी हम नहीं, भेद खोलेगी बात ही, उसकी बात बोलेगी हौले हौले समय पाकर। उसका उठना बैठना, उसका बोलना, बोलते बोलते मौन हो जाना, बुद्ध सा शांत रहना, और कुछ नहीं सिर्फ कविता की रचना थी। मैंने इतने पास रहकर भी कहाँ जान पाया, क्योंकि वह शमशेर था, कवि बिरादरी का सरदार।
हे कविता के हिमालय, ध्यानमग्न योगी, शब्द रंग वाहक, गंगा के प्रस्थान बिंदु, तेरी कविता है सूत्र। हे गद्य शिल्पी, समय लिखेगा तेरा भाग्य, एक क्षण आएगा जब तुम्हारा ऊंचा माथा पर्वत शिखर से ऊंचा नजर आएगा। तेरी कविता बुद्धवाणी बनेगी और कविता से कविता बनेगी। इन्हीं शब्दों के साथ मैं मौलाना आज़ाद उर्दू यूनिवर्सिटी, दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा के प्रति हार्दिक कृतज्ञता व्यक्त करता हूं और Shamsher Bahadur Singh की स्मृति को, उनके योगदान को नमन करता हूं। जय हिंद।